जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Ahamad Technology में। कुछ बच्चों के कमेंट आ रहे हैं कि सर जो नाइलेट के सर्टिफिकेट कोर्स होते हैं जैसे ACC हो गया, BCC, triple C, triple C plus और ECC, इनमें क्या फ़र्क होता है, कौन सा कोर्स इनमें सबसे बेस्ट है, कौन सा हमें करना चाहिए। अगर हम किसी कंपटीशन की भी तैयारी कर रहे हैं तो हमें कौन सा कोर्स करना चाहिए, इन सभी में कौन सा सबसे अच्छा है और इनमें डिफरेंस क्या है। तो इस वीडियो में इसी टॉपिक पे हम डिस्कस करेंगे कि ACC, BCC, triple C, ECC में क्या फ़र्क होता है, कौन सा बेस्ट है, कितनी इनकी फ़ीस होती है और कौन-कौन इनको कर सकता है, क्या इसके लिए एलिजिबिलिटी है, सब कुछ डिस्कस करेंगे। तो आप वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए समझ लेते हैं कि इनमें डिफरेंस क्या है। सबसे छोटा जो कोर्स होता है दोस्तों डीएलसी का, इसमें ACC होता है, जो नेलेट के सर्टिफिकेट कोर्स होते हैं। सबसे छोटा होता है ACC। ACC का फुल फॉर्म होता है अवेयरनेस इन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट। कहने का मतलब सबसे छोटा सर्टिफिकेट कोर्स, इसकी जो ड्यूरेशन होती है 20 घंटे की होती है। ड्यूरेशन में बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि सर ड्यूरेशन का क्या मतलब है। जिस तरीके से ड्यूरेशन का मतलब है कि ये जो कोर्स है टोटल 20 घंटे का है, ये आपको चाहे एक दिन में 2 घंटे पढ़ लें आप, 1 घंटा पढ़ लें, वो इंस्टीट्यूट पे डिपेंड करता है या आप पे डिपेंड करता है। इन 20 घंटे को या तो आप एक दिन में ही कंप्लीट कर लें, 2 दिन में कर लें या एक महीने में इसको आप कंप्लीट कर लें कोर्स को, ये आप पे डिपेंड करता है। तो ये केवल आप कोर्स जो कर सकते हैं ACC, केवल इसको आप इंस्टीट्यूट के द्वारा ही कर सकते हैं। तो वो अपने हिसाब से आपको 1 घंटा 2 घंटा जितना भी पढ़ाते हैं वो अपने आप पढ़ाते हैं। ठीक है, इसकी जो फीस लगती है 200 रुपये इसकी फ़ीस लगती है, प्लस इसमें जीएसटी भी ऐड हो जाता है, तो लगभग 250-260 रुपये इसकी फ़ीस लगती है। ये इतना मेरे को कंफर्म नहीं है, लेकिन हाँ 200 रुपये और उसके बाद जीएसटी भी इसमें ऐड हो जाती है। एग्ज़ाम आपका ऑनलाइन होगा, कंप्यूटर पे होगा और इसको आप केवल इंस्टीट्यूट के द्वारा ही कर सकते हैं। इंस्टीट्यूट के द्वारा का मतलब ये है, जिस तरीके से आप ट्रिपल सी को डायरेक्ट कर सकते हैं, O level को डायरेक्ट कर सकते हैं, उस तरीके से आप ECC, ACC को डायरेक्ट नहीं कर सकते। किसी इंस्टीट्यूट के द्वारा ही इसका रजिस्ट्रेशन कराना होगा और उसी इंस्टीट्यूट का नाम आपके सर्टिफिकेट पर आएगा जिस इंस्टीट्यूट से आपने रजिस्ट्रेशन कराया है। ठीक है, तो ये सबसे बड़ा फ़र्क होता है, इसको आप ट्रिपल सी की तरह डायरेक्ट नहीं कर सकते हैं। सेकंड पे आता है BCC। ACC से बड़ा कोर्स होता है BCC। BCC का मतलब होता है बेसिक कंप्यूटर कोर्स। इसका जो ड्यूरेशन होता है 36 घंटे का होता है और इसमें आपकी जो फ़ीस लगती है दोस्तों 400 रुपये फ़ीस लगती है और उसमें जीएसटी भी ऐड हो जाता है, तो लगभग चार सौ साढ़े चार सौ रुपये इसमें आपकी फ़ीस लग जाती है जीएसटी ऐड हो जाने के बाद। एग्ज़ाम इसमें भी आपका ऑनलाइन ही होगा और इंस्टीट्यूट के द्वारा भी आप इसको कर सकते हैं, डायरेक्ट भी आप इसको कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। अगर आप चाहें तो डायरेक्ट कर लें, आप चाहें तो किसी इंस्टीट्यूट के द्वारा रजिस्ट्रेशन कराकर आप इंस्टीट्यूट से इसको कर सकते हैं, लेकिन इन फीस के अलावा वो इंस्टीट्यूट भी अपनी फ़ीस लेगा आपको पढ़ाने की, जो भी उसने आपको पढ़ाया है, एक महीना ले, दो महीना ले, इसमें मेरे हिसाब से एक महीना में इसको कंप्लीट करा देना चाहिए। तो जो भी उसकी फ़ीस होगी चार सौ पाँच सौ रुपये अपनी अलग फ़ीस लेंगे और इस कोर्स की जो रजिस्ट्रेशन फ़ीस है, एग्ज़ाम फ़ीस है, वो आपसे अलग ली जाएगी। तो ये इसमें डिफरेंस होता है। जो डायरेक्ट करेगा केवल उसको यही फ़ीस पे करनी होगी जो इसकी रजिस्ट्रेशन फ़ीस है या इसकी एग्ज़ाम फ़ीस होती है। उसके बाद आता है आपका C C C triple C. Triple C का मतलब होता है कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट। ये सबसे पॉपुलर कोर्स है डीएलसी में, नेलेट के जितने भी सर्टिफिकेट कोर्स हैं सबसे ज़्यादा ई सी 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 की जो है मान्यता है, मतलब सबसे ज़्यादा जो बच्चे करते हैं वो सी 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 को ही करते हैं, ना ई सी सी को कोई ज़्यादा करता है ना बी सी सी को। तो ये पॉपुलर भी है क्योंकि इसकी जो ड्यूरेशन है वो अस्सी घंटे की है और जो भी बच्चा कंपटीशन की तैयारी करता है अक्सर उसके पास पूछ लीजिए, ट्रिपल सी तो सबके पास ही होता है आप ख़ास तौर पे, क्योंकि यूपी में आप देख लें सभी गवर्नमेंट नौकरियों में ट्रिपल सी को अब मतलब लागू किया जा रहा है कि ट्रिपल सी तो कम से कम होना ही चाहिए जो भी नौकरी होती है, ठीक है। तो आगे आगे कंप्यूटर का सर्टिफिकेट कोर्स तो सभी नौकरियों में ये क्या कर देंगे, लागू कर देंगे। तो कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट इसकी फुल फॉर्म होती है, सबसे अच्छा कोर्स माना जाता है ट्रिपल सी। इसकी ड्यूरेशन अस्सी घंटे की होती है, तीन महीने का सर्टिफिकेट कोर्स इसको माना जाता है लगभग। फ़ीस इसमें आपकी पाँच सौ रुपये लगती है और जीएसटी उसमें ऐड हो जाती है, तो लगभग पाँच सौ नब्बे रुपये आपकी टोटल फ़ीस इसमें कटती है। और कोई साइबर कैफ़े से अगर आपने फॉर्म फिल कराया तो सौ रुपये वो अपने लेगा, तो लगभग सात सौ रुपये आपकी एग्ज़ाम फ़ीस जाएगी। अगर आप इसको डायरेक्ट करोगे तो अपनी बस आपको इतनी फ़ीस पे करनी है जो इसकी एग्ज़ाम फ़ीस है। अदरवाइज़ इंस्टीट्यूट से आप इसको करते हो तो लगभग दो हज़ार रुपये आपसे इंस्टीट्यूट वाले अपने भी लेंगे पढ़ाने के, आपको कोचिंग देने के, तो वो आपकी अलग हो जाएगी, दो हज़ार ये और छः सौ लगभग ये, तो छब्बीस सौ सत्ताईस सौ रुपये में आपको ये सी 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 पड़ेगा अगर आप इसको किसी इंस्टीट्यूट से कर सकते हो। लेकिन मेरा मानना यह है कि आप इसको डायरेक्ट करें, कोई इसमें फ़र्क नहीं है इंस्टीट्यूट में और डायरेक्ट में। आप इसको डायरेक्ट से करें और अपने आप इसको खुद से पढ़ें, एग्ज़ाम दें, आप सौ परसेंट पास हो जाओगे, कोई फेल नहीं होता इसमें ज़्यादातर जो थोड़ा भी पढ़ के जाते हैं, ठीक है। तो इसको डायरेक्ट ही करें, किसी इंस्टीट्यूट के द्वारा आप ना करें। एग्ज़ाम इसका ऑनलाइन होता है, सौ क्वेश्चन आते हैं, नब्बे मिनट का आपको टाइम दिया जाता है और नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। इसमें ग्रेड दिया जाता है, पचास नंबर से पचपन तक जो भी लेकर आता है उसको सबसे छोटा मतलब डी ग्रेड दिया जाता है, ठीक है। पचपन से चौंसठ तक जो लाते हैं उसको सी सी दिया जाता है और चौंसठ से पिछहत्तर तक जो लाते हैं उसको बी ग्रेड, और पिछहत्तर से पिचासी तक जो लेकर आता है उसको ए ग्रेड दिया जाता है, और पिचासी से सौ के बीच में जो भी लाता है उसको एस ग्रेड दिया जाता है। इसमें ग्रेड सिस्टम होता है, सभी कोर्सों में ग्रेड सिस्टम होता है, O level ए लेवल सभी में, ठीक है। तो ये होता है आपका ट्रिपल सी।
इसको आप डायरेक्ट करें, इंस्टीट्यूट के द्वारा ना करें। अगर आप चाहते हैं तो कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। उसके बाद आता है ट्रिपल सी प्लस। ये क्या होता है? देखिए, कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट, बस इसमें प्लस ऐड हो गया। इस प्लस का क्या मतलब है, इसमें क्या डिफरेंस आ जाता है इस प्लस से? इसकी जो ड्यूरेशन हो जाती है वो 126 घंटे की हो जाती है। ट्रिपल सी की 80 घंटे की है, लेकिन इसकी जो ड्यूरेशन हो जाती है 126 घंटे की हो जाती है। और इसमें आपकी जो फ़ीस लगती है, सौ रुपये रजिस्ट्रेशन फ़ीस लगती है, चार सौ रुपये एग्ज़ाम फ़ीस लगती है, प्लस उसमें जीएसटी भी ऐड हो जाती है, लगभग पाँच सौ नब्बे छः सौ रुपये आपकी फ़ीस लगती है टोटल, जो केवल नेलेट की फ़ीस है। ठीक है, एलिजिबिलिटी क्या है इसके लिए? केवल टेंथ पास ही इसको कर सकते हैं, जो भी बच्चा टेंथ पास है वो ही इसको कर सकता है। एग्ज़ाम इसमें आपका ऑनलाइन होगा, एग्ज़ाम तो सभी में ऑनलाइन होता है कंप्यूटर पे, ठीक है। और इसको केवल इंस्टीट्यूट के द्वारा ही किया जा सकता है, आप इसको डायरेक्ट नहीं कर सकते हैं ट्रिपल सी की तरह, ठीक है। तो केवल इसको आप किसी इंस्टीट्यूट के थ्रू कर सकते हैं, उसके द्वारा रजिस्ट्रेशन करा के, ठीक है। तो ये होता है आपका ट्रिपल सी प्लस। सबसे बड़ा जो कोर्स सर्टिफिकेट में माना जाता है नेलेट का, वो होता है ECC। इसकी फुल फॉर्म होती है एक्सपर्ट कंप्यूटर कोर्स। इसका ड्यूरेशन 200 घंटे का होता है। सबसे देखिए, जब ज़्यादा ड्यूरेशन है तो ज़्यादा इसकी मान्यता होगी, ठीक है। तो ECC की जो ड्यूरेशन होती है 200 घंटे की होती है। फ़ीस इसमें आपकी पहले सौ रुपये रजिस्ट्रेशन फ़ीस लगती है, पाँच सौ रुपये फिर और फीस लगती है एग्ज़ाम फ़ीस, और उसमें टोटल आपकी जीएसटी भी ऐड हो जाती है, तो लगभग छः सौ साढ़े छः सौ रुपये इसमें आपकी फ़ीस लगती है। एलिजिबिलिटी ट्वेल्थ पास इसमें है, जो भी बच्चा ट्वेल्थ पास होगा वो ही इसको कर सकता है, और एग्ज़ाम इसमें भी आपका ऑनलाइन ही होगा, ट्रिपल सी की तरह होगा। सौ क्वेश्चन आएंगे, नब्बे मिनट का आपको टाइम दिया जाएगा, नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, और इसको भी केवल आप किसी इंस्टीट्यूट के द्वारा ही कर सकते हैं। ऐसे केवल दो ही कोर्स हैं, एक तो आपका BCC और एक आपका CCC, जिनको आप इंस्टीट्यूट के द्वारा भी कर सकते हैं और डायरेक्ट भी कर सकते हैं। बाकी सभी कोर्सों को आप केवल इंस्टीट्यूट के द्वारा ही कर सकते हैं, ठीक है। इनमें सबसे अच्छा जो कोर्स है, वैसे तो ट्रिपल सी ही सब करते हैं, लेकिन ट्रिपल सी से अपग्रेड है, ट्रिपल सी से बेहतर कोर्स है ECC। अगर आप चाहें तो ट्रिपल सी ना करें, आप ECC कर सकते हैं, क्योंकि ये आपका छः महीने का सर्टिफिकेट कोर्स माना जाता है। बैंक में आप देख लें, कहीं भी देख लें, तो लगभग तीन महीने का आप कोई नहीं पूछता है, लगभग छः महीने का सर्टिफिकेट कोर्स आपसे मांगा जाता है बैंक में भी। तो ECC आप करें अगर आप करना ही चाहते हैं। ट्रिपल सी में भी उतनी ही मेहनत लगेगी, आप ECC करें, ECC बेस्ट है। बस ये आपको किसी इंस्टीट्यूट के द्वारा ही करना होगा, जो भी इंस्टीट्यूट की फ़ीस होगी वो आपको पे करनी होगी, अदरवाइज़ इसको आप डायरेक्ट नहीं कर सकते हैं। डायरेक्ट करते तो आपकी जो फ़ीस है केवल यही फ़ीस लगती, ठीक है। तो ट्रिपल सी भी कर सकते हैं, ज़्यादा वो नहीं है, लेकिन ECC उससे अपग्रेड है, मैं आपको ये बोलना चाह रहा हूँ। ECC ट्रिपल सी से बेस्ट है, और ये वो थ्री मंथ का है, ये सिक्स मंथ का सर्टिफिकेट कोर्स है। अगर आपसे सिक्स मंथ का सर्टिफिकेट कोर्स मांग लिया जाए तो आप ECC लगा सकते हैं, ये आपका सिक्स मंथ का होता है, बेस्ट कोर्स है, बढ़िया कोर्स है, ठीक है। तो ये इसमें केवल डिफरेंस होता है। अब आप देख लें कि आपको कौन सा कोर्स करना है, कौन सा आपके लिए सफिशिएंट है, बेस्ट है, ठीक है दोस्तों। तो ये थी इन सभी कोर्सों के बारे में जानकारी।
वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, और वीडियो को सभी बच्चे लाइक कर दें, चैनल को सभी सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि आपके पास वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम से पहुंच जाए। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।